जह हिंत फुट्र फंडी आप श्वागत हैं मैं हूँ इमान सुक मार और फ्री वीडियों होड़ा को डिस्कस करने जा रहे हैं एक सी शॉफबेर के बारे में काप्वी दिनों यो बात चीतने हुए तो इस वीडियो में एक आने वाले कुछ समय कंद्र में क्या गिराओट हो सकते हैं तो क्या मतलब इसके बारे में इस वीडियो में समझने का प्रयास करें अभी लाश्ट टेटिंग सेसन दौरान की बात करें पिछले दिन उजब मार्केट ओपें था तो देखेंगे दूर पर 5 पैसा के दिन इसन सब्सक्राइब देखेंगे लेकिन यहां से देखेंगे तो ग्राफ इसका फिल डाउन हो गया है तो इसको आस्थाई तेजी नहीं कहेंगे यहां पर देखेंगे तो भी एक साल का मैंने सब्सक्राइब का चार्ट पर आप देखेंगे तो आप आएंगे कि अभी इस प्राइस से एकदम असपश्ट रूप से यहां पर आप देख सकते हैं कितना तीजी से नीचे की तिरफ यहां से देखेंगे तो प्राइस अगदम नीचे तरफ है यह वाला एरिया जो था इसके लिए को एकदम इंपोर्टन सपोर्ट लेवल था जहां पर इसने मल्टीपल पार सपोर्ट लिया है लेकिं तक्रीपन पांचवी बार इसने अपना सपोर्ट ब्रेक करके प्राइस पर नीचे जाने लगा है और अब इसका अगला सपोर्ट के सलिए भंवा तीसरा बार भीचा अपर जिए कर सब्सक्राइब करते हैं कि निकलना चाहते हैं तो आप निकल सकते हैं वरना देखेंगे तो यह भारत मच्छने चलर रहेका इटी सेक्टर की पिटाई ही हो रही हो रही है और आने वाला समय इटी सेक्टर में किस खास देजी देखने को नहीं मिलेगी बाकी कमणी के फंडामेंटल की बात करें तो 342 क्रों कासपास मार्केट के लिए से अब यह ठीक है लेकि तो अभी दू में कुछ बात नहीं पांसाल के लिए तो अलग बात है लेकिन सोट टर्म का नजरिया है तो मेरा ख्याल रहेगा आपको इसमें से निकल जाना चाहिए क्योंकि आने वाला समय तीजी देखने को नहीं मिलेगी उमीद करते हैं अब स्वाल होगा तो कोमेंट में जुरूर बात सुप्रिया हुआ